आप सभी लोगों ने हाल ही में पढ़ा होगा कि अरुण कुमार मिश्रा साहब को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो इससे पहले राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष थे एच एल दत्तू साहब, इनका कार्यकाल दिसंबर 2020 में ख़त्म हो गया था। समझ रहे हैं आप लोग? तो उनके बाद अब इनका नंबर आया हुआ है। और आप सभी लोग जानते भी हुई होंगे बेहतर कि इस तरह के जो भी संगठन रहते हैं उनसे आपकी स्टेट PCS हो या फिर सिविल सर्विस हो, इनमें आपके क्वेश्चंस एक दो क्वेश्चंस आते रहते हैं। आप में से कई लोगों ने mppsc दिया होगा, तो आप देखते हैं कि mppsc में तो कई क्वेश्चंस आपके आ जाते थे। अब नया पाठ्यक्रम आया हुआ है, उसमें भी आपने देखा है कि एक आपका संगठन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को भी रखा गया है, यानी कि अभी भी इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपकी परीक्षाओं में। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी मुझे लगता है कि मालूम होना चाहिए आपको। आपके अरुण कुमार मिश्रा साहब के बारे में डायरेक्ट हो सकता है कि स्टेट PCS सिविल सर्विस में क्वेश्चंस ना पूछे, लेकिन वनडे एग्जाम में डायरेक्ट भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। स्टेट PCS और सिविल सर्विस में आपके क्वेश्चंस बन सकता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं इनकी नियुक्ति किस प्रक्रिया से की जाती है, जो समिति इनकी चयन करती है उसमें कौन-कौन शामिल रहता है, इनके कार्यकाल से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इनकी शक्तियों से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो एक सामान्य जानकारी याद रखा करिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात बात कर लेते हैं अरुण कुमार मिश्रा साहब के बारे में, एक सामान्य जानकारी दे देता हूं, उसके बाद हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के बारे में। तो देख लीजिए, यह है इनकी फोटो अरुण कुमार मिश्रा की। और याद रखिए मध्य प्रदेश के जबलपुर के रहने वाले हैं, तो अगर आप एमपी के हैं तो आपके ही पड़ोसी हैं, ठीक है। और आप देखेंगे इन्होंने एमए में एमए की और उसके बाद इन्होंने कानून की पढ़ाई की और 21 सालों तक ये वकालत भी करते रहे हैं। और मध्य प्रदेश में एक ये जीवाजी यूनिवर्सिटी है, इससे आप लोग कई लोग इससे पढ़े भी होंगे, इनसे भी इससे भी ये जुड़े रहे हैं, ठीक है। कानून कानून की इन्होंने पढ़ाने का काम भी किया हुआ है। इनकी अगर हम बात करें तो जस्टिस अरुण मिश्रा को सबसे पहले 1999 में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के अतिरिक्त जज के रूप में नियुक्त किया गया है। और आप सभी लोग जानते भी होंगे कि मध्य प्रदेश के जो हाईकोर्ट है इसकी मुख्य पीठ आपकी जबलपुर में है और इसकी दो खंडपीठ भी हैं, एक आप देखने को मिलेगा इंदौर में, दूसरी आपकी ग्वालियर में। फिर आप देखेंगे इनकी नियुक्ति परमानेंट हो गई थी और वर्ष 2010 में उनका तबादला राजस्थान हाईकोर्ट में कर दिया गया था। उसके बाद आप देखेंगे सन 2012 में उन्हें कोलकाता हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश बनाया गया था। उसके बाद आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में उनकी नियुक्ति लंबित रही कुछ समय के लिए और साल 2014 में उन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया। उसके बाद आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट की एक खंडपीठ जो काफ़ी चर्चा में भी रही थी। आपने देखा होगा कि वकील प्रशांत भूषण को न्यायालय की अवमानना में दोषी ठहराते हुए उन पर आपने देखा होगा एक रुपये का जुर्माना भी लगाया गया था और काफ़ी चर्चा में रहा ये केस। तो इसमें जो तीन सदस्यीय खंडपीठ की एक तरह से गठित की गई थी, इसकी अध्यक्षता अरुण कुमार मिश्रा ही कर रहे थे, ठीक है। और इसमें आप, आप देखेंगे कि दूसरे थे बी आर गवई और तीसरे थे तीसरे थे इसमें कृष्ण मुरारी भी, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस अरुण मिश्रा को 2 सितंबर 2020 को रिटायर्ड हुए थे। तो ये भी आप लोग याद रखिए इनके बारे में। इनके बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो मुझे लगता है इन्हीं पॉइंटों से आएगा, ठीक है। बहुत से बहुत आपके दिमाग में अब एक क्वेश्चन और आता है कि आखिर ये मानवाधिकार होते क्या है आखिर, क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे संविधान के भाग तीन में भी आपको कुछ मौलिक अधिकार देखने को मिलेंगे, जिसमें आप देखते हैं कि समानता का अधिकार हो गया, स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, शोषण के विरुद्ध अधिकार हो गया, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार हो गया, संवैधानिक उपचारों का अधिकार हो गया। और आप देखते थे कि एक संपत्ति का अधिकार भी हुआ मिला हुआ करता था, लेकिन आपने देखा है कि चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1978 में इसे हटा दिया गया है। अब केवल आपके छह अधिकार बचे हुए हैं। आ, इनसे भी आपके क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया गया है। संपत्ति के अधिकार से आप देखिए कि किस संविधान संशोधन के द्वारा इसे हटाया गया था, ये भी कई बार क्वेश्चंस आ चुका है। और आप सभी जानते हैं कि इन अधिकारों का अगर हनन होता है तो आप आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा भी करती है, समझ रहे हैं आप लोग। आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है, आपको कोई संगठन बनाने की स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन आप लोगों को एक बात और याद रखनी होगी, ये अधिकार आपके सीमित रहते हैं। ऐसा नहीं कि आपको अधिकार दिए गए तो आप किसी को गाली देने लग जाएं। आपके अधिकार वहां तक होते हैं जहां तक कि दूसरे के अधिकारों का हनन ना हो, दूसरे के अधिकारों में हस्तक्षेप ना हो, ठीक है। तो आप देखेंगे मानवाधिकार की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र ने भी परिभाषा परिभाषा इसकी दी हुई है। और संयुक्त यूएन के अनुसार अगर हम बात करें तो अधिकार जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, भाषा, धर्म या फिर आप देखेंगे किसी अन्य आधार पर भेदभाव किए बिना सभी को प्राप्त होते हैं। किसी से किसी तरह का भेदभाव ना रखा जाए, कि वो क्या है, वो एक महिला है, या फिर आप देखते हैं कि कोई किसी जाति से, किसी और धर्म से, कोई और भाषा बोलता है, सबको बराबर समझा जाए। और मानवाधिकारों में आप देखेंगे जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, गुलामी यातना से मुक्ति का अधिकार हो गया, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, काम और शिक्षा का अधिकार हो गया, ये सभी आपके शामिल हैं इसमें। अब हम बात करते हैं राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के बारे में। इससे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं आपके। तो आप जानते हैं कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत स्थापित एक वैधानिक निकाय है। वैधानिक कहने का मतलब है कि इसमें आप देखिए कि एक अधिनियम के तहत इसे स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम के अंतर्गत की गई है। और आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और आता है, संवैधानिक निकाय क्या होते हैं? तो संवैधानिक निकाय एक आप कह सकते हैं कि संविधान के किसी अनुच्छेद में किसी संस्थान या निकाय का नाम देखने को मिलेगा, वर्णन देखने को मिलेगा, व्याख्या देखने को मिलेगी, उसे आप लोग संवैधानिक निकाय कह देते हैं। जैसे आप देखते हैं कि चुनाव आयोग को ले लीजिए आप लोग, आर्टिकल 324 में आप देखते हैं ना चुनाव आयोग से संबंधित है। आर्टिकल 280 भी देखते हैं आप लोग, ये वित्त आयोग से संबंधित है। तो आप कह सकते हैं कि चुनाव आयोग और वित्त आयोग आपका संवैधानिक संस्था है, ठीक है। लेकिन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग आपकी वैधानिक संस्था है, ठीक है। और इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसकी स्थापना की गई थी, तो इस डेट को भी आप लोग याद रखिए। और इस अधिनियम में आप देखेंगे राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन का भी प्रावधान किया गया है। आप जानते हैं कि जिस तरह से आप देखते हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, उसी तरह से आप राज्यों में भी देखेंगे कि उनके भी आपके अपने अपने राज्य मानवाधिकार आयोग होते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप किया गया है और पेरिस सिद्धांत को अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में पेरिस में मानव अधिकार संरक्षण एवं संवर्धन के लिए राष्ट्रीय संस्थानों पर आयोजित पहली अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला में अंगीकृत किया गया था और 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा समर्पित समर्थित किया गया था। अगर हम लोग बात करेंगे राष्ट्रीय मानव मानवाधिकार आयोग की संरचना के बारे में, इसकी संरचना से आपके क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। तो इसमें आप देखेंगे कि एक तो अध्यक्ष होता है, चार पूर्णकालिक सदस्य होते हैं और चार मानद सदस्य शामिल होते हैं इसमें, ठीक है। अगर हम बात करें इसमें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद पर उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के साथ साथ उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीश भी नियुक्त किए जा सकते हैं। ये आप लोग पॉइंट याद रखिए, क्योंकि पहले आप देखते थे कि केवल मुख्य पूर्व मुख्य न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय का ही इसका अध्यक्ष बनाया जाता था, लेकिन आप देखते हैं कि इसमें संशोधन करके अब उच्चतम न्यायालय के न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के साथ साथ ही उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीश भी इसके अध्यक्ष हो सकते हैं। ठीक है, इसके अध्यक्ष और अगर हम सदस्यों की नियुक्ति की बात करें तो एक छह सदस्यीय समिति की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है, तो आप लोगों को राष्ट्रपति कहना है। लेकिन आपसे अगर सदस्यीय जो समिति है, छह सदस्यीय, इसमें कौन कौन शामिल है ये अगर आपसे पूछता है तो इस समिति में आपको बताना है। इसमें हमारे प्रधानमंत्री भी शामिल हो रहते हैं और लोकसभा के अध्यक्ष भी शामिल रहते हैं, राज्यसभा के उपाध्यक्ष भी शामिल रहते हैं और संसद के दोनों सदनों में विपक्ष के नेता भी, जैसे आप देखते हैं राज्यसभा और लोकसभा, और इसमें आपके केंद्रीय गृह मंत्री भी रहते हैं। तो इस तरह से आप टोटल छह सदस्य रहते हैं। अब आप कहेंगे कि यहाँ पांच पॉइंट दिए गए हैं, इसमें आप देखिए संसद के दोनों सदनों में विपक्ष के नेता, यानी कि एक लोकसभा में होगा एक राज्यसभा में, इस तरह से आप देखते हैं कि छह हो जाएंगे टोटल। तो इनको आप लोग विशेष तौर पर याद रखिए। अगर हम लोग इनके कार्यकाल की बात करें तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष अथवा सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहले हो तक निर्धारित होती है। पहले आप देखेंगे पांच वर्ष हुआ करती थी, लेकिन इससे कम करके अब तीन वर्ष कर दिया गया। तो ये भी आप लोग याद रखिए। और विशेष परिस्थितियों में इन्हें राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाया भी जा सकता है, ये भी आप लोग याद रखिए। अगर हम लोग आयोग के कार्यों की बात करें तो आयोग के कार्यों में शामिल है स्वतः संज्ञान लेकर अथवा किसी पीड़ित या उसकी ओर से अन्य व्यक्ति द्वारा दी गई याचिका पर मानवाधिकारों का हनन करने वाले अथवा लोक सेवक द्वारा इस प्रकार के हनन की रोकथाम में लापरवाही की जांच करेगा। ये आयोग की आयोग का कार्य है। ठीक है, दूसरे कार्य की बात करें तो न्यायालय के समक्ष लंबित मानवाधिकारों के हनन के किसी आरोप से संबंधित किसी कार्रवाई में उस न्यायालय की मंजूरी के साथ हस्तक्षेप भी कर सकता है। कौन? आयोग। इसका एक अन्य कार्य है राज्य सरकार की नियंत्रणाधीन किसी जेल अथवा किसी अन्य संस्थान वहां के संवासियों के जीवन यापन की दशाओं का अध्ययन करने और उनके संबंध संबंध में संस्तुतियां करने के लिए राज्य सरकार को सूचित करते हुए दौरा करना भी इनका काम है। और इनके काम में आप देखें कि मानवाधिकारों के संरक्षण के लिए इसके द्वारा अथवा संविधान के अंतर्गत अथवा कुछ समय के लिए लागू किए किसी कानून के सुरक्षा उपायों की समीक्षा भी कर सकता है। उन तत्वों की समीक्षा करना जिसमें आप देखेंगे आतंकवादी गतिविधियां शामिल हैं जो मानवाधिकारों के उपयोग को रोकती हैं तथा उचित उपचारी उपायों की संतुति करती हैं। और इसमें आप देखेंगे मानवाधिकारों से संबंधित संधियां, अन्य अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेजों का अध्ययन करना, उनके प्रभावी कार्यान्वयन हेतु संस्तुतियाँ करना। इसमें और इनके कार्यों में देखेंगे मानवाधिकारों के क्षेत्र में अनुसंधान कार्य करना और उनको बढ़ावा देना और समाज के विभिन्न वर्गों के बीच मानवाधिकार शिक्षा का प्रसार करना, प्रकाशनों, मीडिया, सेमिनार, अन्य उपलब्ध संसाधन साधनों से इन अधिकारों के संरक्षण हेतु उपलब्ध सुरक्षा उपायों की जागरूकता को बढ़ाना, ये भी आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का काम है। इसके कामों की बात करें तो गैर सरकारी संगठनों एवं मानवाधिकार के क्षेत्र में कार्यरत संस्थानों के प्रयास को बढ़ावा देना और मानवाधिकारों के संवर्धन हेतु आवश्यक समझे जाने वाले इसी प्रकार के अन्य काम भी आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग करता है। अगर आपसे डायरेक्ट कभी क्वेश्चंस पूछे स्टेट PCS में मुख्य परीक्षा में, तो आप इन कार्यों को लिख सकते हैं। आयोग की अगर शक्तियों की हम लोग बात करें तो इसकी शक्तियों में क्या-क्या शामिल है। आयोग के लिए आप देखेंगे अधिनियम के अंतर्गत शिकायतों पर जांच करने करते समय नागरिक दंड संहिता प्रक्रिया 1908 के अंतर्गत वे सभी शक्तियां प्राप्त हैं जो एक सिविल कोर्ट को किसी बात के विचारण के समय प्राप्त होती हैं। तो सिविल कोर्ट के तरह एक तरह से इसे भी शक्तियां प्राप्त हैं। इनमें आप देखेंगे प्रमुख शक्तियों में गवाहों की उपस्थिति हेतु समन करना और हाजिर करना और शपथ पर उनकी जांच करना, किसी दस्तावेज को ढूंढना और प्रस्तुत करना, हल्फनामे पर साक्ष्य प्राप्त करना, किसी पब्लिक रिकॉर्ड को मंगा मांगना अथवा किसी न्यायालय अथवा कार्यालय से उसकी प्रति मांगना, गवाह गवाहों अथवा दस्तावेजों की जांच के लिए शासन पत्र जारी करना भी इसकी शक्ति है और निर्धारित किया गया कोई अन्य मामला भी इसकी शक्ति के अंडर में आता है। तो ये सभी मुझे लगता है कि इन्हीं पॉइंटों में याद रखिए। अगर आपसे पूछे इसके शक्तियों के बारे में या कार्यों के बारे में तो आसानी से आप लोग लिख सकते हैं, मुख्य परीक्षा में भी अगर क्वेश्चंस बनता है तो। और इसमें दो पॉइंट और बता देता हूं आपको। इसका मुख्यालय आप लोगों को नहीं बता पाया, मुख्यालय नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। और एक क्वेश्चंस अगर आपसे पूछे कभी कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे, इस तरह के क्वेश्चंस भी आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में कई बार पूछ लेता है आपका, कई बार आपका स्टेट PCS में डायरेक्ट ही बन जाता है। तो रंगनाथ मिश्रा इसके पहले अध्यक्ष थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। मुझे लगता है कि इतनी जानकारी काफ़ी है और काफ़ी आपके पास गूगल भी है आजकल, तो आप लोग कोई भी जानकारी चाहिए होती है गूगल पर आप लोग बोलिए, सर्च करिए, आपके सामने काफ़ी जानकारी उपलब्ध हो जाती है। तो आप लोगों के पास मटेरियल की कोई कमी भी नहीं है, ठीक है। और MPPSC में क्वेश्चंस इससे अभी भी पूछे जाएंगे, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। पढ़िए आगे, कुछ और कमी हो तो बताइएगा।